हाँ हेलो गाइस, जैसा कि मैंने आप सभी को बताया था कि जो आने वाला है आप लोगों के लिए ITI का बैक पेपर जो होने वाला था, उसके लिए मैंने आप लोगों को बताया था कि अगस्त में जो है ITI का बैक पेपर का जो है ना एग्ज़ाम होने वाला है। तो मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा कि जो मैंने कल आप लोगों को वीडियो बनाई थी उसी के रिगार्डिंग जो है ये इन्फॉर्मेशन है। और आप लोग यहाँ पे नोटिस में आइएगा, जैसे कि आपको सबसे पहले क्या करना है, अपने इस साइट को ओपन कर लेना है। अब साइट कैसे ओपन होगा, जैसे कि मैं यहाँ से हटा देता हूँ, मान के चलो मेरे को क्या लिखना है, एनसीवीटी। जैसे ही आप लिखिएगा ना एनसीवीटी है ना, एनसीवीटी एमआईसी पोर्टल, ये वाला जो पोर्टल है आपका ओरिजिनल पोर्टल है, पहला वाला जो लिंक है इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। कोई भी बच्चा जो है अपने खुद से कर सकता है, ऐसा नहीं है कि जो कोई बताएगा तभी आपको चेक करना है। यहाँ पे नीचे आ जाना है, यहाँ पे क्या आता है, new news and update. News and update में आप यहाँ पे देख रहे हैं कि एक शेड्यूल जारी किया गया, hall ticket eligible for the supplementary examination. यहाँ हॉल टिकट भी जारी कर दिया गया है, notes for the supplementary examination schedule होने इन अगस्त, अगस्त और सितंबर। इसको आपने डाउनलोड कर लेना है। जैसे आप उस पर क्लिक कीजिएगा ये डाउनलोड हो जाएगा और डाउनलोड होने के बाद आपके पास ये वाला पूरा पेज ओपन हो जाएगा। अब इस पेज को मैं आप लोगों को जो है पढ़ के बता देता हूँ कि इसमें आप लोगों को क्या-क्या है और इसमें आप लोग क्या-क्या कर सकते हैं। ये देखिए कि एकदम ऑफिशियल न्यूज़ है, क्योंकि मैंने आप लोगों को अभी डाउनलोड करके दिखाया कि मैंने इसको कहाँ से डाउनलोड किया है। सब्जेक्ट में लिखा हुआ है कि supplementary examination for the left of the training in the all AIAT यानी ऑल इंडिया ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट जो है 2020 एग्जाम अंडर सीटीएस है ना। अब यहाँ पे देख लीजिए कि डायरेक्टर ऑफ जनरल DGT, आप लोगों को मैं डायरेक्ट बताता हूँ कि यहाँ पे क्या है, दिसंबर से लेकर अप्रैल तक का ये सेशन था। अब देखो इसमें क्या है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाला है आप लोगों का, जिसे हम लोग कहते हैं सीबीटी है ना। थ्योरेटिकल सब्जेक्ट कमर्शियल ट्वेंटी थर्ड अगस्त यानी तेईस तारीख को आपका जो है थ्योरी का एग्जाम होने वाला है और जो प्रैक्टिकल और इंजीनियरिंग ड्राइंग का एग्जाम होगा वो आपका तेरह सितंबर को होगा। यानी पहला जो एग्जाम होने वाला है आपका कब होने वाला है, पहला जो एग्जाम होने वाला है वो तेईस तारीख को होने वाला है। और दूसरा जो एग्जाम होगा आपका वो होगा मेरे दोस्त, दूसरा जो आपका एग्जाम होगा वो होगा आपका पहला एग्जाम, देखो यहाँ पे पहला जो एग्जाम है वो तेईस तारीख को होगा, दूसरा जो एग्जाम होगा आपका वो ते, तेरह सितंबर को होगा। और ये जो एग्जाम होगा ये आपका क्या होगा, थ्योरेटिकल, यानी जिसका भी बैक लगा है वो थ्योरी का एग्जाम देंगे। और जो बच्चे पास हैं उन लोगों का तो कोई बात ही नहीं है, है ना, जो पास हैं उनका जो एग्जाम होगा, जो पास हैं उनका तो हो चुका है ऑलरेडी। और मैं आप लोगों को आगे न्यूज़ बताता हूँ कि इसमें और आपको क्या करना है। यहाँ पे देख सकते हैं कि द फीस, क्योंकि फीस भी जो है बहुत ज़रूरी है कि फीस जो है क्या है, तो लिखा हुआ है कि the fees of the link है ना, जो भी आपके पास फीस का जो लिंक है उसको कैसे करना है। तो फीस का लिंक जो है आपको 10 तारीख से स्टार्ट हो जाएगा, 10 तारीख से आप फीस जो है इसका सबमिट कर सकते हैं।
आप अपने कॉलेज में, अपने ITI कॉलेज में ज़रूर संपर्क लीजिएगा इसके लिए, क्योंकि फ़ीस के रिगार्डिंग वही जो है आपको सही से इन्फॉर्मेशन दे पाएंगे कि आपको कितना जो है फ़ीस पे करना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं 10 अगस्त तक ये जो है फ़ीस आपका जमा होना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको मैंने डेट बताई दिया है, बिल्कुल ये ऑथेंटिक न्यूज़ है, तो आप लोग इसमें देखो जिस नोटिफिकेशन को आप लोग खुद से डाउनलोड कर सकते हो। इसके बाद वाला जो नोटिफिकेशन है वो वाला मैं आप लोगों को डाउनलोड करके एक बार दिखाता हूँ कि उस वाले नोटिफिकेशन में जो है ना क्या दिखा रहा है, ठीक है। इसके नीचे वाले में ये हॉल टिकट वाला, ये हॉल टिकट वाला भी मैंने डाउनलोड कर लिया, आप यहाँ से इसको भी चेक कर सकते हैं। ये पूरा शेड्यूल बनाया गया है, है ना, कि आप यहाँ देख लें कि शेड्यूल ए बी सब करके दिया गया है। ये पूरा आपको यहाँ पे टाइमिंग दे दिया गया है कि ये सारा पूरा टाइमिंग है। चलो इसके लिए मैं एक प्रॉपर और भी आपको वीडियो बना दूंगा ताकि आप ज़्यादा कन्फ्यूज़न ना हो, ठीक है। तो जिनका भी बैक पेपर वाला था उनका डेट जो है कंफर्म हो गया है, तेईस तारीख को उनका जो होगा थ्योरी का परीक्षा होगा और तेरह सितंबर को जो एग्जाम होगा वो प्रैक्टिकल और आपका ड्राइंग का होने वाला है। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा, जो बच्चे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।